ये रहा प्रश्न, बताइए इन चारों विकल्पों में से सही उत्तर कौन सा है। वीडियो को रोकें और इसको हल करने का प्रयास करें। समय समाप्त। चलिए इसका उत्तर और इसका हल देखते हैं। विकल्प बी 68/7 इसका सही उत्तर होगा। छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए अगर वर्ग के क्षेत्रफल से चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल और इस वृत्त का क्षेत्रफल घटा दिया जाए तो हमें छायांकित भाग का क्षेत्रफल मिल जाएगा। यहाँ वर्ग की भुजा 4 सेंटीमीटर है और चारों चतुर्थांशों की त्रिज्या 1 सेंटीमीटर है तथा बीच में जो वृत्त है उसका व्यास 2 सेंटीमीटर है। अब वर्ग और वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र लगा के हल कर देंगे तो हमें छायांकित भाग का क्षेत्रफल 68/7 सेंटीमीटर स्क्वायर मिल जाएगा। इसलिए यहाँ ऑप्शन बी सही हो जाएगा। धन्यवाद।